मल्टीप्लिकेशन फोर्थ क्लास के लिए। मल्टीप्लिकेशन सिंपल मेथड हम सीखेंगे आज और नेक्स्ट वीडियो में मैं आपको लैटिस मेथड के बारे में बताऊंगी। इसमें हमें आपको आपको पता ही है कि मल्टीप्लिकेंट किसे कहते हैं, मल्टीप्लायर और प्रोडक्ट किसे कहते हैं, लेकिन मैं एक बार आपको फिर से रिवाइज़ करवा देती हूँ। जिस नंबर से मल्टीप्लाई किया जाता है उसे मल्टीप्लिकेंट कहते हैं और जिससे मल्टीप्लाई किया जाता है उसे मल्टीप्लायर कहते हैं, और जब हम उसका सम आ जाता है हमारे पास तो उसे प्रोडक्ट बोलते हैं। आज हम सीखेंगे properties of multiplication. Number one property, order property. Two numbers can be multiplied in any order, the product remains the same. अगर हम दोनों नंबर में से उसका कोई भी ऑर्डर चेंज कर दे तो हमारे आंसर पे कोई भी इफेक्ट नहीं पड़ता। Means A into B is equal to B into A. अगर हम इसका ऑर्डर चेंज कर देते हैं, ए की जगह बी, बी की जगह ए लिख देते हैं, तो हमारे आंसर पे कोई भी इफेक्ट नहीं पड़ेगा। एग्जाम्पल के थ्रू समझते हैं हम। जैसे टेन इंटू टू है तो हमारा आंसर ट्वेंटी ही आएगा, और अगर टू इंटू टेन कर देंगे जब भी हमारा आंसर ट्वेंटी ही आएगा। Second property, grouping property. Grouping property का मीन्स होता है कि हम किसी भी नंबर को अगर ग्रुप कर लें तो भी हमारे आंसर पे कोई इफेक्ट नहीं पड़ेगा। Means A into B into C, अगर बी और सी को हम ग्रुप कर लें या ए और बी को ग्रुप कर लें और सी को अकेला छोड़ दें तब भी हमारा आंसर चेंज नहीं होगा। एग्जाम्पल के थ्रू समझते हैं। फोर इंटू टू, इसको हमने ब्रैकेट कर लिया और थ्री से मल्टीप्लाई करा तब भी हमारा आंसर ट्वेंटी फोर आएगा, और अगर हम four into three into two को अलग कर देंगे जब भी हमारा आंसर ट्वेंटी फोर ही आएगा। Four into two into three कर लेंगे जब भी हमारा आंसर सेम ही आएगा। Third, multiplicative property of one. When any number is multiplied by any number the product is the number itself. If अगर हम ए कोई भी नंबर को वन से मल्टीप्लाई करते हैं तो हमारा नंबर सेम रहता है। ट्वेंटी फोर, जैसे एग्जांपल के थ्रू समझते हैं, twenty four into one is equal to twenty four, one into twenty four is equal to twenty four. Next fourth property, multiplicative property of zero. अगर हम किसी भी नंबर को ज़ीरो से मल्टीप्लाई करते हैं तो हमारा आंसर ज़ीरो ही आता है, चाहे वो कोई भी नंबर हो, वन हो, एट हो, फिफ्टीन हो, हंड्रेड हो, कुछ भी हो, हमारा अगर हम ज़ीरो से मल्टीप्लाई करेंगे तो ज़ीरो ही आएगा। एग्जाम्पल के थ्रू समझते हैं। जैसे एट को हमने ज़ीरो से मल्टीप्लाई करा तो हमारा आंसर क्या आया, ज़ीरो। फिफ्टीन को किया तो भी zero. Fifth, distributive property of multiplication over addition.
The product of the sum of two number is equal to the sum of the product of those number with the two number separately. अगर हम दो नंबर को सेपरेट कर लेते हैं तब भी हमारे आंसर पे कोई असर नहीं पड़ेगा। मीन्स एग्जाम्पल के थ्रू समझते हैं। Two into three plus four is equal to two into seven fourteen. और अगर हम फोर प्लस थ्री कर लेते, इसको ग्रुप में कर लेते तो भी हमारा आंसर फोर्टीन ही आता। जैसे टू थ्री ज़ा सिक्स, टू फोर ज़ा एट। अब हमने अलग अलग ग्रुप कर लिया इसको। इसके अंदर हमने सीधे लिखा था कि फोर, फोर और थ्री को प्लस करके ले लिया था, और इसके अंदर हम अलग अलग ले लेते हैं टू थ्री ज़ा सिक्स, टू फोर ज़ा एट, और इसका आंसर फोर्टीन ही रहेगा। अगर हम सेपरेट करेंगे जब भी आंसर सेम रहेगा, और ग्रुपिज्म में करेंगे तब भी आंसर सेम रहेगा।